Pro Kabaddi League 2021 में शुरू हुआ 22 दिसंबर को, लेकिन अब 2022 लग चुका है। बीते दिन मतलब 2021 के अंत में दो मुकाबले खेले गए। चार टीमें उतरी। तमिल थलाइवास का मुकाबला हुआ पुनेरी पलटन के खिलाफ। तमिल थलाइवास एक भी मुकाबला नहीं जीती थी अभी तक। और एक मुकाबला हुआ Defending champion Bengal Warriors का Patna Pirates के खिलाफ। तो इन मैच के नतीजे क्या रहे, क्या कमाल की चीजें हुई इस मैच में, इस पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले भारत का सबसे बड़ा गेमिंग ऐप WinZO app, इसके बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर 100 से ज्यादा गेम्स हैं, वो भी 12 भाषाओं में। इसके साथ ही यहाँ पर Fantasy War नाम का फॉर्मेट है, जहां पर आपको अपनी टीम नहीं बनानी पड़ती, आप experts की टीम को अपनी टीम बना सकते हैं। इसके साथ ही वर्ल्ड वॉर नाम का फॉर्मेट भी है, जहां पर एक गेम में 2 से 4 टीमें भिड़ती हैं और जो टीम जीतती है उसको मिलते हैं कूपन्स। इन कूपन्स का इस्तेमाल आप Big Basket, Amazon, Flipkart, Hotstar पर कर सकते हैं। चलिए वापस मैच पे आते हैं कि क्या कुछ हुआ इन दोनों टीमों के बीच, इन चारों टीमों के बीच। जब तमिल थलाइवास का पहला मुकाबला हुआ पुनेरी पलटन के खिलाफ, तमिल थलाइवास इस मैच में एक भी जीत के बिना उतरी थी और दूसरी तरफ थी पुनेरी पलटन। लेकिन मैच में क्या कमाल का खेल हुआ कि तमिल थलाइवास को आखिरी दिन साल 2021 की पहली जीत मिल गई। 26-36 से अपना मुकाबला जीता इस टीम ने। क्या कुछ हुआ पुनेरी पलटन के बारे में पहले आपको बताते हैं। काफी कुछ उम्मीद थी कि ये कमाल करेगी तमिल थलाइवास, जो वापसी करी इस टीम ने शानदार। पुनेरी पलटन 13 रेड पॉइंट्स और 10 टैकल पॉइंट्स इस टीम ने निकाले। पंकज मोहिते ने 8 रेड पॉइंट्स, Aslam Inamdar ने 4 रेड पॉइंट्स, राहुल ने 2 पॉइंट्स, एक बोनस और एक रेड के जरिए निकाला। डिफेंस में अभिनेश ने 4, विशाल ने 4 और सोमबीर ने 1 टैकल पॉइंट निकाला। लेकिन जीतने वाली टीम तमिल थलाइवास ने 21 रेड पॉइंट्स निकाले हैं और 7 टैकल किए हैं। 21 रेड पॉइंट्स में सबसे शानदार कौन निकला? Ajinkya Pawar, क्योंकि अपना सुपर 10, अपने करियर का पहला सुपर 10 लिया इस खिलाड़ी ने, 11 रेड पॉइंट्स कमाए। मंजीत ने अच्छा किया, 8 रेड पॉइंट्स निकाले। प्रपंजन ने सिर्फ 2 पॉइंट्स निकाले। डिफेंस की बात की जाए तो Surjeet क्या कमाल के दिखे हैं आज, और जब बाहर जा रहे थे ना तब भी ऐसे गेम में एकदम घुसे हुए थे कि यार ये क्या कर रहे हो आप लोग। जीत हासिल हुई है इनको, 3 टैकल पॉइंट्स इन्होंने निकाले। इनके साथ साहिल और सागर के खाते में 2-2 टैकल पॉइंट्स रहे। लेकिन अब डिटेल में बात करते हैं, क्योंकि फर्स्ट हाफ ये मैच बहुत शानदार था। फर्स्ट हाफ 11-18 पे खत्म हुआ। पुनेरी काफी पीछे थी, 7-15 का रेशियो चल रहा था, लेकिन वापसी करी और अपने जो स्कोर को पुनेरी ने 11-18 पे लाकर खत्म किया। सेकेंड हाफ शुरू हुआ। सेकेंड हाफ में भी काफी कुछ घटा इस टीम के लिए। तमिल थलाइवास ऑल आउट भी हुई, 20-17 का रेशियो हुआ, फिर 23-21 की ओर आगे बढ़ा, 24-22 आया और फिर 30-23 आया। इस बार पुनेरी पलटन ऑल आउट हुई है। और ये जो मैच था ना, इसमें Ajinkya Pawar ने क्या शानदार काम किया है, अपना करियर का पहला सुपर 10 निकाल दिया है। 36-26 पे आके इस मुकाबले को खत्म किया।
Tamil Thalaivas की पहली जीत आ गई। उसके बाद दूसरा मुकाबला हुआ Bengal Warriors versus Patna Pirates के बीच। बंगाल वॉरियर्स अपना पिछला मुकाबला दिल्ली के खिलाफ बड़े मार्जिन से हार के आ रही है और Patna Pirates प्रदीप नरवाल नहीं है इस टीम के पास, ये याद रखना होगा। तो बड़े नाम, एक जो बड़ा चेहरा था वो इस टीम के पास नहीं है, लेकिन जो जीत हासिल करी आज डिफेंडिंग चैंपियंस के सामने, ये याद रखने वाली होगी, क्योंकि 29-44 से अपना मुकाबला उन्होंने जीता है। 29-44 में कमाल किसने किया है? बंगाल की तरफ से Maninder Singh तो सुपर 10 लगाते ही हैं, उनसे तो उम्मीदें आपको रखनी ही है, लेकिन उनके अलावा Sukesh Hegde सिर्फ 3 पॉइंट्स लेके आ पाए, जिसमें से एक रेड का आया, 2 बोनस के पॉइंट्स आए। रोहित के नाम 2 रेड पॉइंट्स रहे और रिशांक देवाड़ी का 1 रेड पॉइंट। डिफेंस की बात की जाए तो डिफेंस थोड़ा बहुत ठीक था, थोड़ा बहुत लूज लगा कई जगह। अमित ने 5 टैकल पॉइंट्स निकाले, Abozar ने 3 और दर्शन ने सिर्फ 1 टैकल पॉइंट निकाला। दूसरी तरफ Monu goyat छा गए Patna Pirates के लिए। 25 रेड पॉइंट्स ओवरऑल इस टीम के आए, जिसमें से 15 Monu goyat ने निकाले हैं। साथ ही अपने 500 रेड पॉइंट्स भी Pro Kabaddi League में उन्होंने अपने पूरे कर लिए हैं। इन टोटल 15 रेड पॉइंट्स निकाले और उनका साथ काफी बखूबी निभाया सचिन ने, क्योंकि उनके नाम 9 रेड पॉइंट्स रहे और प्रशांत राय सिर्फ 3 पॉइंट्स। डिफेंस की बात की जाए तो सुनील के नाम 4 टैकल पॉइंट्स, नीरज के नाम 3 टैकल पॉइंट्स, साजिन के नाम 2 और मोहम्मद रेजा के नाम 2 टैकल पॉइंट रहे हैं इस मैच में। डिफेंस काफी अच्छा दिखा, रेडिंग में पॉइंट्स आए, Monu goyat का अच्छा साथ दिया और सचिन ने। प्रशांत राय सिर्फ 3 निकाल के ला पाए। लेकिन इस मैच में ना और भी कुछ हुआ, क्योंकि ऐसा नहीं था कि ये मैच सीधा सीधा Patna Pirates के हाथ में था। जो 29-44 के स्कोर से लग रहा है ना कि पहले से ही बढ़त बना रखी होगी, ऐसा नहीं था। पहला हाफ जो खत्म हुआ था वो 21-16 पे खत्म हुआ था। 21 थे बंगाल के पास और 16 पॉइंट्स थे Patna Pirates के पास। जब सेकेंड हाफ की शुरुआत हुई तो इसका पीछा किया 23-17। इस पे ध्यान दीजिएगा कि ये जो बोर्ड है ना Patna Pirates के लिए, वो किस रफ्तार से और कितने बढ़िया तरीके से बढ़ा है। 21-16, उसके बाद 23-17, 23-20, 24-22। यहाँ बंगाल के लिए एक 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 पॉइंट बढ़ रहा है, लेकिन पटना ने लंबी छलांग मारी है। 20-22, 23-25, 25-23 और एक टाइम पे आके 25-25 की बराबरी भी करी इस टीम ने। बंगाल वॉरियर्स को ऑल आउट किया और इसके बाद एक और शानदार रेड आई Monu goyat की तरफ से। जो ये ग्राफ था ना 25-29 पे अटका था, वो 25-39 हो गया, क्योंकि जो उन्होंने रेड करी 7 रेड पॉइंट्स निकाले, बंगाल वॉरियर्स को ऑल आउट किया और अपना जो ग्राफ है उसको धीरे धीरे और आगे बढ़ाया। और ये जब मुकाबला अंजाम पर पहुंचा तो 29-44 पर जाकर खत्म हुआ। इस मैच में Monu goyat के 500 पॉइंट्स पूरे हुए। इस मैच में, पटना वाले मैच में Monu goyat चले, तो इससे पहले वाले मैच में Ajinkya Pawar ने कमाल करके दिखाया। Ajinkya Pawar पे भी नजरें रहेंगी। 11 पॉइंट्स निकाले हैं, सुपर 10 अपने करियर का पहला निकाला, तमिल थलाइवास को पहली जीत दिलाई है। तो ये खिलाड़ी खास रहने वाला है इस टीम के लिए। और Pro Kabaddi League की सारी कवरेज आपको क से कबड्डी पे मिलती रहेगी। देखते रहिए The Lallantop. और अगर अभी तक आपने हमारे नए चैनल लल्लन टॉप स्पोर्ट्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां जाकर हमारे नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वहां पर आपको क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल सारी तमाम जानकारियां, किस्से, कहानियां मिलती है। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।